नमस्कार और स्वागत है आपका मानिया एजुकेशन में आज के इस लेसन में हम लोग कंप्यूटर का परिछह जानेंगे इंट्रोड़क्शन टू कंप्यूटर ये जो लेसन्स है ये MPPSC 2020 प्रिलिम्री एक्जाम स्पेशल है और इस सीरीज में हम लोग इन्फॉर्मेशन और कम्प्यूटर के बारे में जा रहेंगे तो आज का लेसन मैं इससे पहले शुरू करूँ मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि हमारे चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक् ठीक है वो एलेक्ट्रोनिक डिवाइस होता है तो कंप्यूटर एक एलेक्ट्रोनिक डिवाइस है जो यूजर से डाटा लेता है और उस पे करवाई करता है और रिजल्ट दिखाता है यानि क्या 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 काम करता है यूजर से डाटा लेता है पहले इन्पूट की रूप म सिर्फ computer ही नहीं, दुनिया के maximum जो machines हैं, वो इसी सिधान्त पे काम करते हैं, input, process और output. Computer को data देने के लिए input devices का उपयोग होता है, processing करने के लिए CPU का उपयोग होता है, और output देखने के लिए output devices का उपयोग होता है. इनपूट देने के लिए input devices का उपयोग, तो input devices कौन कौन से हो गए, जैसे keyboard हो गया, mouse हो गया, यह सब चीज़ें जो हैं, वो computer को data देती हैं, इनहीं के माध्यम से user से data लेता है, इसलिए यह सब जो हो गए, वो कहलाएंगे input devices, और computer हमको result किसी से show करता है, output devices से, जैसे कि printer से print निकाल के show कर देता है, monitor पे display करके show कर देता है, तो यह सारी चीज़े, printer, monitor वगए यह सब हो गए, output devices, अब एक बहुत important चीज़ है कि यह processing कैसे करता है, तो processing करता है, CPU से, तो computer में एक CPU होता है, monitor और CPU आपने देखा होगा, CPU यानि के central processing unit, पूरा processing का का काम, central processing unit का ही रहता है, तो computer एक electronic device हम लोग यह समझ गया, user से data लेता है, यानि input लेता है, process करता है, और output show करता है, result दिखाता है, input के लिए input devices का उपयोग होता है, processing करने के लिए CPU का उपयोग होता है, और output दिखाने के लिए output devices का उपयोग होता है, यहाँ पर हम लोगों को father of computer के बारे में जानना बहुत जरूर है जरूरी है चाल्स बैबेज जो थे जिनका जन्म हुआ 26 दिसंबर 1791 को और देहावसान हुआ है 18 अक्टूबर 1871 को इनको कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है फादर अफ कंप्यूटर कहा जाता है इन्होंने 1837 में अनालिटिकल इंजन नाम का एक मशीन बनाया था जिसे दुनिया का पहला प्रोग्रामेबल कंप्यूटर माना जाता है यह एक mathematician थे और इन्होंने analytical नाम का analytical engine नाम का एक device बनाया एक इन्होंने इस तरह से यंत्र बनाया जिसे दुनिया का पहला programmable computer माना जाता है क्योंकि ये program से less था क्योंकि ये किसी ने किसी तरह की processing करता था और pre-programmed processing करता था इसलिए इसे दुनिया का पहला programmable computer माना जाता है और इसे बनाने वाले Charles Babbage इन्हें computer का पिता माया यानि father of computer कहा जाता है अब computer की पीडियों के बारे में जान लेते हैं computer जब बने तो उसमें बहुत सारे सुधार हुए आगे चल के बहुत सारे सुधार होते रहे आज की date में computer कैसा है जब पहले बना था और जैसा आज है इसमें बहुत difference हो गया है तो computer को उसके circuit के बनावट के हिसाब से ना circuit पहले वाकिम टूब के बने फिर transistor के बने फिर IC आगए तो इस तरह से computer के जो circuit है उनके बनावट के अधार पर पांच पीडियों में computer को बाटा गया इसे कहते हैं computer की पीडियों आई generations of computer तो computer को उसके circuit के बनावट के अनुसार पांच पीडियों में बाटा गया है पहली पीडिया आई first generation 1940 से 1956 तक दूसरी पीडि second generation 1956 से 1963 तक तीसरी पीडि third generation 1963 से 1971 तक चोथी पीडि 1971 के बाद चलती आ रही है और पांचवी पीडियी जो है हो simultaneously fourth generation के साथ चल रही है जो अभी भी चल रही है और आगे भी इसके चलने की कुछ समय तक तो एटलिस्ट चलने की संभावना है तो चौथी पिड़ी पांचवे पिड़ी ये समूल्टेनियसली चल रहे हैं दोनों को समाप्त नहीं कहा जा सकता है पहली दूसरी और तीसरी पिड़ियां समाप्त हो चुकी है अब इनमें जो मैंने समय दिया है जैसे पहली पिड़ी हो गई चलने की संभावना है तो ये जो समयावधी है ये अपचारिक नहीं है ये कहीं किसी ऑफिशल डॉकमेंट बना ही लिखा गया है ये अलग-अलग ओथर्स के अलग-अलग लोगों के अपने-अपने मत हैं जिनके हिसाब से ये अलग-अलग किताबों में अलग-अलग मिल सकता है अलग-अलग लोगों की अलग-अलग माननेताएं भी हो सकती है मैंने एक एबरेज टाइम जो है वो प्रतेक पीड़ी की लिखती है अब हम लोग जानते हैं पहली पीड़ी में क्या था पहली पीड़ी में कम्प्यूटर क्या होता है यह होता है ठीक है यह वाला जो आप देख रहे हैं फोटो यह हुआ वैक्यूम टीव इसी का बनता था सर्कुट अब आप देख सकते हैं यह साइज में बड़ा है इसके फ्यूस होने के संभावना भी ज्यादा है यह गर्मी भी पैदा करता है और साइज में चु के लिए magnetic drums का उपयोग होता था ठीक है यह पंच कार्ड यह होते थे input देने के लिए उपयोग और यह magnetic drum यह आप देख सकते हैं यह magnetic जो है इसमें strips लगाई गई हैं और यह घूम-घूम के जो टेटा है उसको स्टूर करता है तो इनका उप्योग होता था है वैक्यूम ट्यूब से बनते थे सर्किट पंच कार्ड से होता था इंपूट और स्टोरेज होता था मैंगनेटिक ड्रम के अंदर इस पीड़ी के जो कमर्शल कम्प्यूटर थे वो थे एनियाक यानि कि और दूसरा क्या नाम था एडवाक यानि कि एलेक्ट्रोनिक डिस्क्रीट वेरियबल आटोमाटिक कम्प्यूटर एनियाक और एडवाक ठीक है और इन दोनों का विकास किसने किसने किया था जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मैकुली ने 1947 में इनका निर्मान किया था एनियाक और एडवाक ठीक है एनियाक जो थे वो डेसिमल नंबर सिस्टम पर काम करने वाले कंप्यूटर थे और एडवाक जो थे वो बाइनरी नंबर सिस्टम पर काम करते थे तो डेसिमल नंबर सिस्टम कौन से होते हैं जिससे हम लोग नॉर्मल जिंद सिस्टम के मामले में क्योंकि वह बाइनल नंबर सिस्टम यूज़ करते थे यह वैक्यूम ट्यूब पंच कार्ड और मैगनेटिक जब हम देख चुके हैं अब पहुंचते हैं हम लोग दूसरी पिडी में दूसरी पिडी में सरकिट बनाने के लिए ट्रांसिस्टर का उप्यो और उनको खराब होने की जो फॉल्ट है वह भी थोड़ा सा कम हुआ और यह थोड़े से स्पीड भी बढ़ गई तो माइक्रो सेकेंड में कैलकूलेशन भी होने लग गया तो मशीन भाषा के स्थान पर असंबली भाषा का उप्योग किया जाने लगा असंबली भाषा यान बाद में उसको मशीन लेंग्वेज में डिकोड किया जाता है यानि जिस लेंग्वेज में आप प्रोग्राम लिखेंगे उसको पहले असंबली लेंग्वेज में और फिर बाद में मशीन लेंग्वेज में जो है वो बदला जाएगा तो अब मशीन भाषा यहने की 01 की जो का प्योग हुआ और प्रिंटर का उप्योग शुरू हुआ ठिप driven magnetic डिस्क अप्योग होता था इडिटा को स्टूर करने के लिए और प्रिंटर का उप्योग हुआ रेटा का प्रिंट आउट निकालने के लिए इस PD के जो second PD के commercial computer थे उनका नाम क्या था IBM 7094 जो कि IBM ने develop किया था और IBM 1400 इसके बाद CDC 164 नाम का भी एक computer था और यह सारे अपने जमाने में commercially काफी अच्छे खासे सफल हुए तो यह transistor हो गया, magnetic tape जिसमें data जो है वो store करते थे और यह magnetic disk जिसमें data store किया जाता था तो data store करने की तकनीक काफी advance हुई, circuit बनाने की भी तकनीक काफी advance हुई उसके बाद आता है तीसरी PD, तीसरी PD में computer बनाने के लिए integrated circuit का उपयोग चलू हुआ और यहां से एक बहुत बड़ा revolution चलू हुआ, computer और फिर बागी जो electronic devices थे उनमें भी एक बहुत ही बड़ा revolution चलू हुआ क्योंकि integrated circuits का उपयोग यहां पर शुरू हो गया, अब integrated circuit की संकल्पना किस ने दी थी, 1958 में Jack Kilby नाम के एक जक्ती ने दी थी ठीक है, और 1961 में integrated circuits का commercial उपयोग भी चालू हो गया था, अब तीसरी PD में commercial computer कौन कौन से थे, IBM 370 था, IBM system 360 था, UNIVAC 1108 था, और UNIVAC AC 9000 नाम का computer था, यह सारे के सारे बड़े ही successful commercial computer थे, तीसरी PD के, अब देख लें था हम लोग कि integrated circuit कैसा देखता है, वो ऐसा दिखता है ठीक है, silicon की chip होती है, इसके अंदर बहुत सारे transistors fix होते हैं, और बहुत सारे resistors fix होते हैं, इस तरह से यह एक बहुत बड़े circuit को बहुत ही छोटे में समाहित कर देता है, ठीक है, इस वज़ा से, अब change क्या क्या आगया computer में, computer की size जो है, वो कफी छोटी हो गई, table पर रखन अलैक हो गई, और दूसरा काम क्या हुआ, गर्मी AC की जरुवत खतम हो गई, क्योंकि अब इसमें से गर्मी कम निकलती थी, और इसमें जो fault होता था, बार-बार computer खराब होना, वो भी कम हो गया, चौथी PD, चौथी PD में, micro processors का उप्योग चालू हुआ, integrated circuit और advanced हुए, और व पहला, micro processor processor इन्हों ने बनाए Intel के लिए, जिसे Intel 4004 कहा गया, ठीक है, 4004 या 4004 इसको आप कह लिजे, 0 को भी ऐसे normal language में कहा जाता, अब एक Silicon Chip में हजारों integrated circuit लग सकते थे, कितना बड़ा advancement हो गया, एक Silicon Chip में हजारों integrated circuit लग सकते थे, पहले एक integrated circuit था, तो उसको हम लोगों ने बहुत-बड़ा revolution मान लिया, लेकिन अब एक integrated chip, एक Silicon Chip में बहुत सारे integrated circuits लग सकते थे, यहाँ पर कुछ और technologies का उपयोग हुआ, जैसे LSI, यानि कि large scale integration, यही चीज़ है, Silicon Chip में हजारों integrated circuits लगाना, और advanced में जाएं, तो VLSI, यानि कि very large integration भी चालू हुआ, और और आगे तक पहुँचा मामला, और ultra large scale integration चालू हुआ, 1981 में IBM ने home user के लिए पहला computer भी launch किया था, यह भी एक बहुत-बड़ा revolution है computer की जो पीडियां है उनमें, कि 1981 में IBM ने home users के लिए पहला computer launch किया था, Silicon Chip का पितामा किसे का जाता है, भारत में जन्में American Engineer Vinod Dham को, यह याद रखिएगा, बहुत ही important general knowledge की चीज़ है यह, कि Silicon Chip का father, father of Silicon Chip किसे का जाता है, एक American Engineer थे, लेकिन उनका जन्म भारत में हुआ था, इंजिनियर का नाम था, विनो द्धाम, यह microprocessor chips है, जिसमें बहुत सारे integrated chips है, वो integrate हो जाता है, अब आते हैं, पांचवी पिडी की और, यह artificial intelligence की पिडी है, बहुत intelligent machines बन रही है, parallel processing चल रही है, natural languages चल रहे है, super conductors चल रहे है, artificial intelligence एक सत्य बन गया है, natural language, suppose, आप किसी व्यक्ती से बात करते हैं, व्यक्ती आपकी बातें समझ जाता है, आपका expression समझ जाता है, उसी प्रकार से आपकी रोबोट से बात करेंगे, रोबोट आपकी बात समझ जाएगा, और आपकी expression समझ जाएगा, super conductors जहाँ पे, एक example ले लें, तो train चलेंगी, तो अद्भूत गती से चलेंगी, उनका accident नहीं होगा, parallel processing जहाँ पे बहुत सारे processes एक साथ चलेंगे, second processes एक साथ चलेंगे, इस तरह के जो बड़े बड़े काम है, artificial intelligence ये सब चीज़ें पांचवी पिड़ी के अंदर हो रही है, artificial intelligence का पिता, मार्विन मिंस की नाम के एक अमेरिकी विज्ञानिक थे, उनको कहा जाता है, जिनका जन 1927 में हुआ और 2016 में जिनकी मृत्यू हो गई, अब एक architecture है computer का one newman architecture, इसको समझना भी बड़ा जरूरी है, कि computer का जो अंदरूनी structure है, वो किस तरह है, देखिए computer input process और output करता है, तो input और output जो है, वो input devices और output devices की साहता से होते हैं, अब बीच में आया process वाला काम, ठीक है, तो process वाला काम में central processing unit रहेगा, जो कि memory unit यानि कि storage unit से जुड़ा होता है, यहाँ पर आप देख सकता है, central processing unit जो है, वो memory unit से जुड़ा हुआ है, अब central processing unit में खुद दो तरह के unit है, एक है control unit और दूसरा है arithmetic logic unit, cu और alu, तो control unit क्या काम करता है, बहुत सारे अलग अलग तरह के का करता है, जैसे कि, suppose कोई graphic चलाना है, ठीक है, कोई photograph को पहचानना है, कुछ editing करनी है, कुछ इस तरह के जो features है, वो सारे के सारे control unit करता है, साथ ही जो devices लगे हूँ है, peripherals लगे हूँ है, यह सब सारी सब को पहचानना, उनसे काम लेना, यह सब सारी चीज़े control unit करता है, और arithmetic logic unit जो है, वो mathematics, mathematics सिर्फ इता नहीं जोड़ घटा भी नहीं, जो पीछे का mathematics चल रहा है, जो machine language का mathematics चल रहा है, उनसे सब से deal करता है, तो central processing unit में CU और LU दो अलग अलग परकार के भाग होते हैं, CPU जो है, वो memory unit से जुड़ा रहता है, जो इसमें data store होता है, और यह सब मिलके ब output device और output device से जोड़ा जाता है, input devices से data computer को दिया जाता है, और output devices से computer द्वारा data हमें दिया जाता है, रदल्ट शो किया जाता है, अब यहाँ पर CPU की हम लोगों ने चर्चा की, यह बहुत ही important चीज है कि हम लोग CPU के बारे में जान लेगी क्या है, तो CPU computer का मस्तिस्ख है, मैंने जैसा भी कहा कि computer processing करता है, तो किस की साहता से करता है, CPU के साहता से करेगा, तो जो processing करेगा, वो ही computer का मस्तिस्ख है, इसका काम क्या है, computer पर आने वाले input और निर्देशों की processing करना, ठीक है, अब computer में arithmetic, logical, logical काम, control से जुड़े काम होते हैं, input, output से सम्मंदित काम होते हैं, और CPU को आप processor के नाम से आम तोर पर कह सकते हैं, तो computer की में क्या होता है, arithmetic, logical काम होते हैं, इसमें control से जुड़े हुए काम होते हैं, input, output, devices को पहचानना, उन्हें जोड़ के रखना, उन से device, उन devices से data लेना, या उन devices को data देना, यह सब सारा काम जो है, वो CPU करता है, CPU में एक motherboard होता है, motherboard यानि कि एक flat board होता है, जिसके ऊपर सारे के सारे circuits बने होते हैं, तो, इसे computer में motherboard पे लगाया जाता है, और motherboard के माध्यम से ही computer के सभी भाग आपस में communicate करते हैं, ठीक है, motherboard बहुत ही important चीज है, अब CPU के भाग देख लेते हैं, arithmetic logic unit, जो गड़िती और तरकिक काम करता है, उसके बाद process register, जो होता है, एक storage space होता है, जहाँ पर CPU उन processes को रखता है, जो process related होते हैं, जैसे suppose करिये, कोई ऐसा process है, जो इस वक्त running में है, और उसकी कुछ temporary data है, जो कहीं पर रखनी है, तो वो सिधा store नहीं किया, कर दिया जाता है, हार डिस्क में, वो एक ऐसी space पर रखा जाता है, जिसे बोला जाता है, प्रोसेसर रेजिस्टर, ठीक है, उसके बाद होता है, control unit, control unit सारे कारियों को नियंतरित करता है, जैसे कि input, output devices, प्रोसेसर, इनसे सारे जो गतिविदियां होती है, इनसे तालमेल बिठाता है, तो CPU के भाग हो गए, arithmetic, logic, unit, processor, register, और control unit, motherboard की अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले बात की थी, ये एक printed circuit board होता है, computer में लगा हुआ, जिससे सभी components जूडे होते हैं, ठीक है, computer के सभी भाग इसी के थुरू आपस में जूडते हैं, और ये आपस में सभी भागों का communication सुलब बन आता है, इसमें एक battery भी लगती है, ये देखिए, ये battery, इस battery को क्या बोलते हैं, CMOS battery, CMOS का full form है, complementary metal oxide semiconductor, ये, इसका मैं आपको एक छोटा सा काम बताया है, तो कि computer जब आप बंद कर देते हैं, तो भी computer की जो घड़ी है, computer का जो clock है, वो चलता रहता है, कैसे चलता है, उसको power कहां से मिलता है, उसको power इस battery से मिलता है, complementary metal oxide semiconductor, येनी CMOS battery से, और आप देख लीजे, ये है, एक motherboard का photo, software और hardware के बारे में जारना बहुत ही जरूरी है, जब भी हम लोग computer की बात करेंगे, software जो है, वो भी computer का भाग है, hardware जो है, वो भी computer का भाग है, लेकिन उन दोर में difference क्या है, software वह भाग है, जिसको हम केवल देख सकते हैं, कार्य कर सकते हैं, छू नहीं सकते हैं, कुछ software computer system को manage करने के लिए होते हैं, और कुछ काम के अलग-अलग हिसाब से अलग-अलग होते हैं, ठीक है, यानि जैसा काम होगा, वैसा software होगा, जैसा suppose करिए, आप notepad को चू नहीं सकते हैं, ठीक है, न, notepad जो computer के अंदर ही दाएगा, आप monitor को चू सकते हैं, लेकिन आप notepad को नहीं चू सकते, तो वो हो गया एक software, और वो software की एक विशेश काम में ही आता है वो, उसमें आप गाने नहीं सुन सकते, उसमें आप सिर्फ लिख सकते हैं, इसलिए वो एक application software है, यानि कि जैसा काम वैसा software, लिखने के लिए software बनना था, तो वो वैसा application software बना, तो इस प्रकार से द दो प्रकार के software हो जाते हैं, एक होता है system software, दूसरा होता है application software, अब इनका भी अंतर जान लेते हैं हम लोग, computer hardware को नियंतरित और संचालित करने के लिए, जो software होता है, उसे कहते है system software, ठीक है, और system software यानि कि operating system की बात हो रही है, जैसे आपके computer में windows है, अब windows ही सारी कैसे चलाएंगे, फिर आप notepads कैसे चलाएंगे, फिर आप VLC media player कैसे चलाएंगे, फिर आप गानाय कैसे सुनेंगे, आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, operating system ही एक आधार software है, एक basic software है, जो कि आपके computer में होना ही चाहिए, ताकि वही पैचानेगा कि hardware कौन कौन से हैं, कौन से file open करनी है, कहां पर store करना है, यह वहीं सारी चीज़ें है, वही software है, वो decide करता है, उससे बोलते है, operating system, यह निटी Suppose software, ठीक है, सारे operating system, जो है, वो system software होते है, लेगा सारे system software, operating software नहीं होते हैं, अपरेटिंग सिस्टम नहीं होता है ठीक है अब अपरेटिंग सिस्टम भी दो प्रकार के होते हैं सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है मल्टी यूजर अपरेटिंग सिस्टम होता है जैसे कि DOS, एक Single User Operating System था, बाकि जो Windows, Machine Toe हो गाई, Unix, Linux, Chrome OS वगर यह सब, Multi User Operating System है, DOS के बारे में कुछ बातें जान ले, DOS के बारे में जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि DOS के बारे में बहुत सारी चीज़ें आपको Exam Point of View से जाननी होती है, ठीक है, Single User Operating System है, पहली बात, Text आधारित है, Character User Interface है, इसमें आप Movies नहीं चला सकते हैं, ठीक है, Character User Interface है, CUI, और जो बाकी जैसे Windows वगरा है, वो सब क्या है, GUI, Graphical User Interface, यानि यूजर को जो इंटरफेस मिलता है, वो Graphical है, अब माउस चला सकते हैं, आप देख सकते हैं, फलाना जगा आइकन है, आप देख सकते हैं, फलाना जगा पे ये File Store है, ठीक है, अब क्लिक करके काम कर सकते हैं, डॉस में आप वैसा नहीं कर सकते हैं, ठीक है, डॉस इसलिए ये नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो Character User Interface है, डॉस को बूट करने के लिए तीन फाइलें बहुत ही इंपोर्टेंट होती हैं, वो कौन कौन से तीन फाइलें हैं, is.sys, ms.doss.sys और command.com, ये तीन फाइलें बहु डॉस में दो प्रकार के command होते हैं, एक होता external command और दूसरा होता है internal command, ये जो command.com है, इसके अंदर जो command अल्रेडी फीडेड होती है, वो कहलाती है internal command, ठीक है, और जो command इसके अंदर फीडेड नहीं होते हैं, वो कहलाते है external command, अभी आप बिल्कुल इतना समझ लिए फिलाल, ठीक है विंडोस के बारे मित्वा से जाने लेते हैं मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम में बहुत ही पॉपलर ऑपरेटिंग सिस्टम है सभी के कम्पूटर में आपको लगबग वही दिखता होगा ठीक है इसको बीस रूंबर 1885 के विंडोस 1.0 के रूप में माइक्रोसाफ्ट कंपनी ने रिलीज किया था और मैशिन टोस को 24 जनुवर 1884 को लांच किया था मैशिन टोस जो है वह एपल के कम्पूटर्स में आपको देखने को मिलेगा मोबाइल के भी कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसके बार में आप पर आपको पता दो सबसे पॉपलर हो गया Android फिर Apple iOS आइफोन में मिलता है आपको सिंबियन जो कि Nokia के पुराने मोबाइल में आपको दिखता था Blackberry Blackberry के मोबाइल में और Bada यह मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम से जैसे Windows जो है वह कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम है उसी प्रकार से यह सब जो मैंने अभी आपको सामने नाम लिए है Android, Apple iOS, Symbion, Blackberry और Bada यह सब मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम से तो यह सब्प्यूटर के बारे में बात कि हम लोग ने अब जानते हैं हम लोग हार्डवार के बारे में जिन चीजों को आप देख सकते हैं चू सकते हैं वे hardware हैं जैसे आप mouse को चू सकते हैं keyboard को चू सकते हैं monitor को चू सकते हैं तो यह सब hardware है ठीक है computer में उपयोग होने वाले सभी भौतिक अव्यव जो होते हैं वो कहलाते है hardware जिस भाग को हम देख सकते हैं चू सकते हैं hardware computer का शरीर जैसा होता है keyboard monitor CPU cabinet हो गया ठीक है माऊस हो गया, यह सब सारी षिजयनं, हरड़ वेर हैं. अब जाने हम लोग महतोपून्ड northern point पे आ गए है, digital computer कितने प्रकार के होते हैं, यह जाने हम लोग. Digital computer जैसे हम लोग जो laptop use करते हैं, computer use करते हैं, जो home pc use करते हैं, घर में हम लोग. यह सब digital computer हैं, ठीक है? और यह कितने प्रकार के होते हैं, यह Micro Computer, Mini Computer, Main Frame Computer और Super Computer, यह चार प्रकार के हैं, ठीक है, Micro Computer, Mini Computer, Main Frame Computer और Super Computer, अब एक एक करके हम लोग जानेंगे कि यह क्या चीज़े हैं, Micro, Mini, Main Frame और Super, उससे पहले एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ कि Computers जो हैं, वो तीन अलग-अलग त होता है, Digital एक होता है, Hybrid, Analog यानि कि जो Digital नहीं होता है, जैसे सब्सक्राइब क्लॉक हो गया, वो Analog होते हैं, बहुत सारे Artificial Intelligence के सिस्टम से भी जोते हैं, वो Analog Technology का इस्तमाल करते हैं, Digital जो हम लोग जैसे PC वेगरा यूज़ करते हैं, और Hybrid जिसमें Analog और Digital दोनों के अब एक एक करके हम लोग जानते हैं, Micro Mini, Mainframe और Super Computer के बारे में, सबसे पहले Micro Computer, जो हम लोग घरों में यूज़ करते हैं, ओफिसे में यूज़ करते हैं, ये Micro Computer है, ठीक है, इस Computer में Micro Processor का उपयोग किया जाता है, इसलिए से Micro Computer करते हैं, अकार में छोटा होता है, आप फोट परन्स नहीं होता है, परन्तु आकार थोड़ा कम होता है, स्पीड थोड़ी कम होती है, और समानेता है, एक बार में एक व्यक्ति बैठके काम करता है, इसमें, तो ये हो गया Micro Computer, आप इतना ध्यान रखें कि ये घरों में और ऑफिसे में उपयोग होने वाला Computer है, फिर आता जाते हैं, इसलिए इसमें Parallel Processing या कि Multiprocessing हो जाती है, तो इनकी यातायात आरक्षण प्रणाली का संचालन हो गया, बैंकिंग वेगरा हो गया, इनमें इनका यूज किया जा सकता है, जहां पर एक से ज़्यादा प्रोसेसर भी है, जहां पर एक से ज़्यादा यूजर्स इक अठा काम कर सकते हैं, फिर आता है Mainframe Computer जो और बड़े साइस का है, और ज्यादा क्षमता वाला है, ये MINI Computer से अधिक गती और क्षमता वाले Computer होते हैं, आकार में बहुत बड़े होते हैं, आप देख सकते हैं कि इस तरह का Computer हैं, डेटा पर तिवरता से कार्ब करने की शम लागों में अपना डेटा रखने के लिए वगरा इस तरह की चीज़ों के लिए उपयोग किया जाता है फिर आता है सूपर कंप्यूटर सबसे अधिक गदी और क्षमता वाले कंप्यूटर होते हैं इसमें बहुत सारे सीप्यू लगा दिये जाते हैं और कई उजर एक साथ का सूपर कंप्यूटर दुनिया का इस वक्त है सनवे तैहू लाइट जो की चाइना का है उसके बाद त्यान है टू यह भी चाइना का है फिस डाइंट स्विट्जर लैंड का फिट टाइटन ठीक है सिकू या यह यूनाइटेट स्टेट्स का यह सबसे तेज सूपर है परम 8000 जिसे सीडेक ने डवलब किया था 1991 में याद रहेगा यह सब चीज़ है और सहस्त्रिटी भारत का सबसे तेज सूपर कंप्यूटर है वर्तमान में और यह आयसने की इंडियन इंस्टिटूट आफ साइंस बैंगलोर में इस वक्त रखा गया है स्पीड की दृष् इस थान पर है ठीक है कुछ फाइल फॉर्मेट के बिरम भी जान लेते हैं जब हम लोग कंप्यूटर में कुछ फाइल्स बनाते हैं तो उसमें लास्ट में आपको कुछ एक्स्टेंशन देखने को मिलता है जैसे आप कोई नोटपैड में कुछ लिख के आप उसको सेव करे हैं तो वह कैसे से होता है जैसे अपना फाइल का नाम रखा सपोज बिल तो पूरा नाम क्या बन जाएगा कमपटर में सेफ करने के बाद बिल.txt यह txt क्या है यह txt stands for text यानि कि हर फाइल का अपना खुद का एक फाइल format होता है जिससे यह decide होता है कि वह किस तरह का डाटा स्टोर करेगा और वह किस software में open होगा ठीक है तो कुछ document files के हम लोग देख लेता है जैसे DOC या DOCX यह MS Word के होते हैं PPT, PPTX या PowerPoint के होते हैं XLS या XLSX यह जो बाद में आये एक्स लग गाए यह recent वाले हैं और पहले के जो editions थे पहले के जो versions थे उसमें तिन तिन अक्षर के file format हुआ करते थे mdb जो है Microsoft database का है PDF portable document interface का होता है नॉर्मली जो important documents होते हैं जिसमें हम चाहते हैं कि इसमें editing नहों से के उसे PDF बना दिया जाता टेक्स्ट जैसा है मैंने आपको बताया था भी नोटपाइड वगरे की file rich text format जो होता है wordpad की file होती है SQL structured query language होती है जिसमें databases के queries लिखे जाते है nrg.dat.iso यह सब disk format है इसमें data जो cd में रखा जाता है वह इस formats में रखा जाता है audio के कुछ formats होते हैं जिसमें आप गाने बाने सुनते हैं सबसे ज़्यादा popular MP3 इसका full form क्या है motion pictures experts group phase 3 ठीक है wave होता है इसमें sound quality वड़ी अच्छी रहती है wave form का short form है cda compact disc audio होता है midi कभी कभी क्या होता है कि कुछ लोग synthesizer वगर बजा के और computer के अंदर जो record करते हैं sound वह सब इसी में आता है मीडिय में आता है musical instrument digital interface का पूरा नाम है wma होता है windows media audio video के बहुत सारे formats होते है avi होता है MP4 होता है यह सब आप जानते होंगे अधिकतर लोग MPG wmv video object जो की और नॉर्मली DVDs में यूप होता है 3GP पुराने जबाने के मोबाइल में बोला compact एक format चलता था वीडियो उसका 3GP बोलते थे उसको FLV flash video जो की flash player में बनाया जाता था उसकी प्रकार से शॉक्वेव flash यह भी flash player में बनाया जाता था quicktime format होता था .mov ठीक है इसमें MP4 जो है वो काफी popular MPG popular है avi popular है और files को compress करने के लिए एक .rar या zip करते हैं .rar format होता है ठीक है यह बहुत बड़ी files को बहुत छोटे size में compress कर देता है ताकि आप एक जगह से दूसरी जगह पे अपने file को ले जा सके है pen drive में डल जाए ठीक है तो आर यार का full form होता है roshal archive और zip का कोई real format नहीं होता है वस यह high speed इसका मतलब होता है .pkg होता है compressed file format जिसे बोलते है package package को short format .pkg कुछ fonts होते हैं जो लिखने का जो design होता है वो सब होते हैं fonts का जो file format है वो है .fnt और .ttf ठीक है image photograph रखने के लिए भी कुछ file formats होते हैं जैसे कि JPG सबसे ज्यादा पॉपलर है joint photographic experts group यह इसका full form है .bmp इसमें file जो है वो बड़ी अच्छी quality की होती है normally paint brush अगर में आपको यह देखना को बिलेगा png पी अजी आपको जो files ऐसी होती है image files जिसमें background जो है वो transparent रहता है अधिकतर वो png files होती है photoshop अगरे में काफी popular है यह .gif कुछ photos ऐसे होते हैं जिसमें तुछ मुविंग शो करते हैं वो वो चीज़ होती है graphics interchange format .gif file format की images होती है system files system files यानि कि मैंने इस lesson में पहले कहा हुआ था कि system files यानि वो files जिस पे इनसान directly काम नहीं करता यूजर काम नहीं करता system files जो होती है आपके system के अंदूरुनी क्रियकल आपको करने के लिए होती है यह अपने आप चलती रहती है user को इसे खुलना नहीं पड़ता बंद नहीं करना पड़ता ठीक है .exe होता executable file की कोई भी नया software आपको डालना है तो इसके commands वगर यह सब होता है .v80 होता है उसको जो file format होता है .dll dynamic link library बहुत सारे system files को आपस में जोडने के लिए यह system file बनती है .dll full form होता है driver files .drv छोटे छोटा आइकन होता है उनका file format .i को ठीक है फिर कुछ link files होती है .lnk .msi होता है Microsoft के कुछ installers होता है कुछ जो अपने आप चलते हैं कुछ जो चलाने पड़ते है .msi का full form होता है .sys यानि कि system files होता है जैसे मैंने आपको उसमें बताया था .ms.sys तो यह सब जो हैं वो system files होते हैं जो बूट करने के काम आती है .tmp ठीक है यह सब temporary files होती है जो कुछ समय के लिए computer पर रखी जाती है और अपने आप कुछ समय के बाद यह समाप थो भी जाती है जब इनका काम खतम हो जाता है ठीक है website का operations बना सकते हैं तो इन में सबसे popular है .html hypertext markup language इसमें आप website के pages बना सकते है .xml जिससे आप html में data जो है वो control कर सकते हैं .php यह भी एक open source server end की language है जिसमें server programming की जा सकती है .jspx java server pages और .aspx active server page यह भी जो हैं वो server end की programming करने के लिए काम आते हैं तो यह था computer का एक परिचे आज हम लोगोंने कुछ महत्वपूर्ट चीज़ें देखी हैं जाना है कि computer क्या है क्या उसके input किस तरह से input होता है क्या processing है क्या output है यह हम लोगोंने समझा फिर हम लोगोंने समझा कि generations कौन-कौन से हैं फिर हम लोगोंने software hardware के बारे में भी जाना है important file formats के बारे में भी जाना है आपके यदि कोई सवाल हूँ तो comment box में जरूर लिखिएगा और हमारे चैनल को यदि subscribe नहीं किया हो तो कृप्या subscribe जरूर करिएगा अगले lesson में हम जानेंगे input devices के बारे में एक-एक करके आज तो हम लोगोंने बड़े short में जाना कि input devices क्या होते हैं अगले lesson में हम लोग एक-एक करके हर input device के बारे में विस्तार से जानेंगे तो देखिएगा जरूर हमारा अगला lesson तब तक के लिए नौशकार हुआ हुआ झाल झाल